और इन आतंकी हमलों को लेकर सियासत भी तेज हो गई है। क्या प्रतिक्रियाएं आ रही हैं, सुनिए।
कि दुश्मन विपक्षी दल नहीं, देश का दुश्मन जो आतंकवादी हैं उनको खत्म करना उनकी पहली प्रायोरिटी है। दुर्भाग्य है आज भाजपा विपक्षी पार्टियों को खत्म करने पे ज्यादा जोर दे रही है, पर जो देश के असली दुश्मन आतंकवादी हैं उन पे तवज्जो नहीं दे रही। चाहे वो ऑल पार्टी मीटिंग हो, चाहे वो सदन का सत्र हो, पार्लियामेंट स्पेशल सेशन हो, वो बुलाने का तभी फायदा है अगर भाजपा बात सुनने को तैयार है।
किसी को भी अपमानित करना हो, किसी के नाम पे भ्रम फैलाना हो, कांग्रेस पार्टी वो सब कुछ कर सकती है। जहां भारतीय जनता पार्टी आज विकास की राजनीति को लेकर आगे बढ़ रही है, वहीं आज कांग्रेस पार्टी भ्रम को लेकर आगे बढ़ रही है, भ्रम की राजनीति कर रही है। ये हम सब देखते हैं। यह एक गंभीर विषय है जो भ्रम आज कांग्रेस पार्टी फैला रही है और खास करके jammu kashmir जैसे एक सेंसिटिव राज्य को लेकर फैला रही है।
तो सरकार के पास आप किस लिए बात कर रहे हैं? क्या ये बीजेपी भूल गई? क्या आप इनको बिरयानी खिलाएंगे? क्या आप इनको कबाब खिलाएंगे? हम ये पूछ रहे हैं कि आपके पास कोई कंसिस्टेंट पॉलिसी है ही नहीं नेशनल सिक्योरिटी के बारे में।
आपके पूरे इस बात से ये लग रहा है कि न सिर्फ डिप्लोमेसी बल्कि इंटरटेनमेंट, संगीत, खेल, सब चीज को त्याग देना चाहिए।
यही तो बीजेपी ने मुतालबा किया था ना, यही तो बीजेपी कहती आ रही है। हम ये पूछ रहे हैं कि आपके पास एक कंसिस्टेंट फॉरेन पॉलिसी नहीं है। आपने फॉरेन पॉलिसी को मोदी की पर्सनल पॉलिसी में तब्दील कर दिया, आपने फॉरेन पॉलिसी को डोमेस्टिक पॉलिटिक्स से जोड़ दिया।
सेना, पुलिस तथा हमारे पैरामिलिट्री फोर्सेस के बहादुर जवानों ने kashmir घाटी में ताबड़तोड़ ऑपरेशन करके आतंकवादियों की कमर तोड़ के रखी है और बौखलाहट में आके, डेस्पिरेशन और फ्रस्ट्रेशन में आके आतंकवादियों ने यह जो जघन्य अपराध kashmir के अंदर फिर से किया है, इसकी भारी कीमत इन पाकिस्तानी दुर्रांत आतंकवादियों को चुकानी पड़ेगी। सबका हिसाब बराबर करेंगे और सूद समेत इन आतंकवादियों का, इन पाकिस्तानियों का हम हिसाब बराबर करेंगे।
किलिंग्स हो रही है, कैसे देखते हैं आप अभी की सिचुएशन को?
मैं समझता हूँ ये बहुत अफसोसनाक बात है कि बेगुनाहों को मारा जा रहा है। हम समझते हैं ये एक साजिश के तहत किया जा रहा है कि हम लोग बदनाम किए जाएं और इसमें हमारा हाथ नहीं है, कश्मीरियों का हाथ नहीं है।
क्या माहौल को खराब करने की कोशिश की जा?
जी हाँ, माहौल को भी और कश्मीरियों को बदनाम करने की कोशिश की जा रही है।
पूरे दुनिया के सामने इसके चेहरे को केवल बेनकाब ही नहीं, अब आतंकवादियों को इसका अंजाम भी भुगतना पड़ेगा।
नहीं सर, मैच होना चाहिए या नहीं? जो किसी टारगेट करके हमले किए जा रहे हैं पाकिस्तान की तरफ से।
मेरा मानना है अगर संबंध अच्छे ना हो तो उस पर विचार।